नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूँ। आज है 21 सितंबर 2020 और मैं अपडेट देने जा रहा हूँ कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा जो है वो कब आएगा। तो ये आपको जानना ज़रूरी होगा कि आप जो है अप्लाई कर दिए हैं या अप्लाई नहीं कर चुके हैं तो आपके लिए आखिरी डेट क्या है, ठीक है, और आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई कब होगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो जो आप देखे हैं थंबनेल, सब कुछ इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बजा दें, क्योंकि यही मिलेगा आपको पल पल की अपडेट सबसे पहले। तो आइए आज की वीडियो की शुरुआत हम लोग कर लेते हैं। मैं कल की वीडियो में भी बताया था कि आपको verify name and account details पे आकर बार-बार जो है वो आपको चेक करना है, लेकिन आज मैं बताने जा रहा हूँ कि आप लोग की अकाउंट में जो पैसा है वो आखिर कब तक आएगा। और बहुत लोग जो है अपना अकाउंट नहीं दिए हैं, किसी और का अकाउंट दे दिए हैं, तो उनका क्या अकाउंट वेरीफाई होगा या नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ भी मैं डिटेल में बताने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इनका जो है एप्लीकेशन सबमिट हो गया है, लेकिन जो है अभी भी इनका जो बैंक का जो प्रोसेस है वो अभी तक देखिए वेरीफाई नहीं हुआ है। आप किसी का भी देख लीजिए, ठीक है, किसी का भी बैंक, बैंक जो है अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है। तो कितने दिन में वेरीफाई होगा, कितने दिन में पैसा आएगा, देख सकते हैं सबका सबमिटेड लिखा रहा है, जो सबमिट कर चुका है, जो नहीं किए हैं खैर उनका तो बात ही अलग है, लेकिन जो कर चुके हैं सबमिट सबका लिखा रहा है, लेकिन बैंक वेरीफाइड अभी तक किसी का ऐसा कोई कैंडिडेट नहीं मिला है जिसका बैंक जो है वो वेरीफाई यहाँ पे लिख रहा है, सबका जो है वो प्रोसेस में लिख रहा है। तो ये प्रोसेस की प्रक्रिया कब तक चलेगी, क्या प्रोसेस में बैंक आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट मांगेंगे, ठीक है, इस सब की बात यहाँ पे पहले डिटेल में कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो मैं बात करूँगा कि जैसे आप लोगों ने एप्लीकेशन तो सबमिट कर दिया तो ये सबमिटेड लिखा दिया गया है और कॉलेज में कोई डॉक्यूमेंट इस बार जमा करना है नहीं, इसलिए क्या
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है, पांच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE, NEET या Class 6 से 12वीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास 9वीं से 12वीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। 3 करोड़ से ज्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
तो सारा कुछ जेन्युइन है या नहीं है वो आपका बैंक से ही वेरीफाई हो जाएगा कि आप जेन्युइन कैंडिडेट हैं या फेक है। तो यहाँ पर अपना अकाउंट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि बैंक अकाउंट अपना नहीं है तो अपनी बैंक अकाउंट खुलवा लें, क्योंकि आपको वेरीफिकेशन बैंक अकाउंट जो है वो उन्हीं का होगा, ठीक है, जिनका खुद का बैंक अकाउंट होगा। बहुत लोग क्या कर रहे हैं, पापा का दे रहे हैं, मम्मी का दे रहे हैं, भाई का दे रहे हैं, तो यहाँ पे चांसेस थोड़े कम जाएंगे। और भाई का दिए तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा, बिल्कुल जान लो। अगर पापा के अकाउंट दिए हो तो हो भी जाएगा, लेकिन अगर भाई का आपने अकाउंट दिया है तो आप समझ लीजिए कि आपका जो है वो नहीं हो पाएगा, ना के बराबर। 80% चांसेज है कि आपके नहीं होंगे, 20% आपकी किस्मत की बात है, ठीक है। क्योंकि भाई का कोई भी डॉक्यूमेंट में नाम नहीं होता है, आपकी किसी भी जाति हो, आवासीय हो, आय हो, कहीं पे भी आपका भाई का नाम मेंशन नहीं होगा। और पापा का बैंक अकाउंट देते हैं तो पापा का बैंक अकाउंट का नाम तो मेंशन रहता है, तो इसलिए वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। लेकिन मैं तब भी बोलूँगा कि बैंक अकाउंट जो है वो आपको खुद का ही देना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप पापा का दें, अगर अपना है तो अपना ही देना है, तभी आपका पैसा आपके बैंक में आ पाएगा, ठीक है। ये बात तो आप समझ गए। अब बात है कि वेरीफाई कब तक चलेगा। देखिए ये जो अभी जो फ़िलहाल जो अप्लाई हो रहा है वो अभी खबर है कि 30 सितंबर तक वो आपका अप्लाई चलेगा, ठीक है, 30 सितंबर तक। तो जो लोग अप्लाई नहीं किए हैं वो लोग 30 सितंबर से पहले अप्लाई कर लें। और जो बैंक में पैसे देने की बात है कि बैंक में पैसा कब तक आएगा, तो सबसे पहले वेरिफिकेशन होगा, गवर्नमेंट को लेटर जाएगा, वहाँ से गवर्नमेंट जो है वो बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करेगी। वेरीफाई होने के बाद तब आपके बैंक में पैसा आएगा। इस प्रोसेस में कम से कम 1 से 2 महीना का टाइम लगेगा, 1 से 2 महीना का टाइम लग सकता है बैंक में पैसा आने के लिए, ठीक है। उसके बाद मैं ये बता दूं कि बहुत लोग बोल रहे हैं कि सर मैंने बैंक अकाउंट तो दे दिया है अपने पापा का, लेकिन आधार कार्ड का नंबर भी अपने पापा का दे दिया या भाई का दे दिया है, तो ऐसे में भी आपका जो है पेमेंट फंस सकता है। ये सब छोटी छोटी गलती आप लोग कर चुके हैं। और सरकार जो है आपको स्कॉलरशिप दे रही है, ना कि आपके भाई को, ना ही आपके पेरेंट्स को। इतना बात इसमें ध्यान दीजिए, ठीक है। और सभी भी सरकार गवर्नमेंट जो है सभी का बैंक अकाउंट भी बोलती है खुलवाने को स्कॉलरशिप के लिए, तो वो ये बात बोलती है। आप सुने होंगे 8 क्लास में भी स्कॉलरशिप मिलती है, या ये जो कोरोना का था पीरियड उसमें भी बच्चों को पैसा दिया गया था, तो क्या उनके पेरेंट्स के अकाउंट में पैसा दिया गया था? कहीं सुने हैं? उनके बच्चे के अकाउंट में पैसा दिया गया था जिसने अकाउंट खुला रखा था, ठीक है, कॉलेज के थ्रू, उन्हीं को पैसा मिला, जिसने अकाउंट नहीं खुलाया उसका पैसा नहीं मिला। तो इसलिए यहाँ पे बात मान लीजिए कि अगर आप अपना बैंक अकाउंट नहीं देंगे तो आपके 80% चांस हो जाएंगे कि आपको स्कॉलरशिप नहीं मिल पाएगी।
अपना अकाउंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बहुत लोग दे रहे हैं ग्रामीण बैंक, ग्रामीण बैंक में इसलिए मैं मना कर रहा हूँ, ग्रामीण बैंक की जो ऑनलाइन प्रक्रिया है वेरिफिकेशन की वो बहुत धीमी है, ठीक है, उसमें पैसा आने में टाइम भी लग सकता है, बहुत पेंडिंग होता है उसमें, इसलिए ग्रामीण बैंक नहीं दें। आप जो भी दें वो आपका मेन ब्रांच होता है बैंक का, उसका दें। ग्रामीण बैंक में वेरिफिकेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो आपके पैसे फंस सकते हैं, ठीक है ना, इसलिए ग्रामीण बैंक का नहीं दीजिए। अगर दे चुके हैं तो होप फॉर बेस्ट, ठीक है, ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है। अब दे चुके हैं तो उसमें कुछ किया नहीं जा सकता, इसलिए होपलेस नहीं हुए, वेट कीजिए, अपना आ, इस चैनल पर बने रहिए, सारी जानकारी इस चैनल पर आपको देती जाएगी, तो इसमें टेंशन नहीं लेना है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.